नमस्ते, आज हम जानेंगे tick fever के बारे में जो सभी तरह के जानवरों में पाई जाती है। Doctor Gulshan, tick fever exactly होता क्या है?
Tick fever एक प्रोटोजोन डिजीज़ है। ये टिक्स द्वारा फैलाया जाता है। कुछ इन्फेक्टेड टिक्स जब किसी एनिमल की बॉडी में बाइट करते हैं तो वो प्रोटोजोन या वो इन्फेक्शियस एजेंट एनिमल की बॉडी में एंटर कर जाता है, जिसकी वजह से ब्लड इन्फेक्शन होता है। इस इन्फेक्शन की वजह से लगातार फीवर आते रहते हैं।
Tick fever ट्रीट कैसे किया जाए?
सबसे पहले आपको टिक्स कंट्रोल करने पड़ेंगे। आप अपने एनिमल्स की बॉडी से टिक्स को निकालें। दूसरी चीज़, जहां आप अपने पशुओं को रखते हैं उस एरिया की डिसइंफेक्शन करें, क्योंकि ये जो टिक्स है उस एरिया के आसपास एग ले करते हैं। तीसरी चीज़, फ्लूइड थेरेपी। प्रॉपर शेड्यूल के साथ प्रॉपर फ्लूइड थेरेपी करवाएं। अगर आपके डॉग को tick fever है तो इमिडोकार्ब के इंजेक्शन्स दें। अगर आपके कैटल्स को tick fever हो गया है तो बेरेनिल के इंजेक्शन दें।
Tick fever के लक्षण क्या हैं?
आपको सबसे पहले अपना एनिमल डल और डिप्रेस्ड नज़र आएगा, साथ में फीवर तो होगा ही, लेकिन कई बार ऐसा होगा कि आपके एनिमल का टेम्परेचर डाउन जा रहा है, कई बार फीवर बहुत ज़्यादा जा रहा है। ब्लड इन्फेक्शन की वजह से ब्लड काउंट बहुत कम हो जाता है, जिसकी वजह से आपके एनिमल्स को चक्कर आ रहा होगा।
हम अ, किसी एनिमल का बचाव कैसे कर सकते हैं tick fever से?
सबसे पहले टिक कंट्रोल करना ज़रूरी है, mainly summer and rainy seasons में। जहां आप अपने एनिमल्स को रखते हैं उस एरिया के डिसइंफेक्शन करें और जो उनका बेडिंग है उसको रेगुलर टाइम पीरियड पे आप चेंज करते रहें। ऐसा करके आप काफ़ी हद तक बचाव कर सकते हैं।
Thanks for watching. अगर ये वीडियो आपके काम आई हो तो हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें।